आज मायानगरी मुंबई समेत सारा देश मुंबई में हुई घटना से सकते में है। आज मुंबई के एल्फिंस्टन रेलवे स्टेशन के फुटओवर ब्रिज पर भगदड़ मचने के कारण 22 लोगों की मौत हो गई। दरअसल आज सुबह ये बड़ा हादसा परेल और एल्फिंस्टन रेलवे स्टेशन के ओवरब्रिज पर हुआ, जिसमें 22 लोगों की मौत हो गई, जबकि इस भगदड़ में 35 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। बताया जा रहा है कि बारिश के कारण ओवरब्रिज पर फिसलन थी, रेलिंग का हिस्सा टूटने से यह हादसा हुआ है। कभी न सोने वाली देश की मायानगरी मुंबई के एल्फिंस्टन रेलवे स्टेशन में हर रोज की तरह आज भी लोग सुबह अपने अपने काम में जाने निकले थे। हर रोज की तरह इस रेलवे स्टेशन में लोगों की खासी भीड़ थी, लेकिन कौन जानता था कि लोगों की भीड़ से गुलजार होने वाले स्टेशन में आज 22 लोगों की मौत हो जाएगी। इस स्टेशन में जो यात्रियों के लिए जो फुट ओवर ब्रिज बनाया हुआ था, वो पुल 106 साल पुराना है। इस पुल पर हमेशा की तरह लोगों का जमावड़ा था और बारिश का मौसम होने के चलते इस पुल पर फिसलन थी, जिसके कारण रेलिंग का हिस्सा अचानक टूट गया। रेलिंग टूटने से लोगों को ये लगा कि पुल टूट रहा है और फिर भगदड़ मचाई। इस भगदड़ में 22 लोगों की जान चली गई और 35 से अधिक लोग घायल हो गए, जिन्हें इलाज के लिए केईएम अस्पताल लाया गया, जहां उन घायलों का इलाज जारी है। लेकिन अस्पताल में खून की कमी होने के चलते मुंबई पुलिस ने लोगों से मदद मांगी है। अस्पताल में खून की कमी है। हादसे के बाद बीएमसी की ओर से हेल्पलाइन नंबर भी जारी किए गए हैं। ये हेल्पलाइन नंबर आपकी स्क्रीन पर हम दिखा रहे हैं। ये नंबर है दो चार एक तीन छः शून्य पाँच एक, दो चार एक शून्य सात शून्य दो शून्य, दो चार एक तीन एक चार एक नौ। घटना के बाद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत कई नेताओं ने हादसे पर दुख जताया है। मोदी ने ट्वीट कर कहा है कि रेल मंत्री पीयूष गोयल इस हादसे पर नजर बनाए हुए हैं। घटना के बाद शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे घायलों का हालचाल पूछने केईएम अस्पताल पहुंचे। हादसे पर महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने भी दुख जताया है। देश के रेल मंत्री पीयूष गोयल ने हादसे के बाद हादसे की जांच के आदेश दे दिए हैं। उन्होंने कहा कि वेस्टर्न रेलवे के अफसर इसकी पूरी जांच करेंगे। महाराष्ट्र के मंत्री विनोद तावड़े ने इस हादसे के बाद मची भगदड़ में मृतकों के परिजन को 55 लाख रुपए के मुआवजे का ऐलान किया है। प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने भी मुंबई के एल्फिंस्टन रेलवे स्टेशन में हुए हादसे पर गहरा दुख व्यक्त किया है। उन्होंने मृतकों के परिजनों के प्रति अपनी गहरी संवेदना व्यक्त करते हुए मृतकों को श्रद्धांजलि अर्पित की है।
For more information, log on to www.glibs.in.